Hello guys, welcome back to ComicHind. हम आ चुके हैं Namor के थर्ड पार्ट में, जो कि king in black की एक साइड स्टोरी है। अगर आपने पिछली वीडियोस नहीं देखी तो आप चेक कर सकते हैं Playlist को, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा था, स्विफ्ट टाइड को डार्कनेस की शक्तियों ने जकड़ लिया था और वो बिल्कुल चेंज हो चुकी है। Namor कहता है, यह बहुत ही ज़्यादा डरावना था, हमने उनके साथ ट्रैवल किया, उनके साथ लड़ाइयाँ लड़ी, पर अभी वो बदल चुके हैं, उनके वेपन्स बदल चुके हैं, उनके लड़ने का तरीका बदल चुका है, या ऐसे कहें कि उनका माइंड ही बदल चुका है। यहाँ पर कुछ सैनिक आते हैं उन पर हमला करने के लिए। वो साइक्रोक्स पर हमला करने वाले होते हैं और तभी वहाँ पे स्वीट मर्सी आती है। वो और भी ज़्यादा खूंखार हो चुकी है। वो उनका मजाक उड़ाते हुए कहती है, ये कितने बहादुर दिखते हैं पर हैं नहीं, और वो उनको चीर के रख देती है। यहाँ हम देखते हैं कि गराना भी काफ़ी बदल चुकी है। उसने सैनिकों को पकड़ लिया और उसने बड़ी बेरहमी से एक सैनिक की बाजू को ही उड़ा दिया। Namor कहता है, बाकी सब तो ठीक था, पर जिसको ये लोग द माउंटेन कहते थे वो तो सबसे ज़्यादा बुरी थी। वो ऐसा लग रहा था जैसे ज़मीन में से लावा निकलता हो, और हम देखते हैं कि उसके पास ऐसी शक्तियां हैं कि उसने अपने लावा से सैनिकों को जिंदा जला दिया। यहाँ पर Namor भी उनसे लड़ने के लिए कूद पड़ता है। वो खासा को पीछे से पकड़ लेता है और उसको एक मुक्का जड़ देता है। वो कहता है, इसको अभी रोको, तुम याद करो तुम कौन हो, तुम इस जादू से निकलो, तुम खासा हो, लीडर ऑफ स्विफ्ट टाइड, तुम एटलांटिस की हीरो हो। खासा उसके गले को पकड़ लेती है। वो कहती है, मैं तुम्हें करेक्ट करना चाहूंगी लिटिल प्रिंस, अभी स्विफ्ट टाइड नहीं रही, हम अभी हैं ब्लैक टाइड। और वो कहती है, हम तुम एटलांटियस को छोड़ेंगे नहीं, जिन्होंने हमारी लाइफ का एक भी दिन हमें अच्छे से जीने नहीं दिया, और मैं स्टार्ट करना चाहूंगी तुमसे। वो उस पर हमला करने वाली होती है, तभी उसको पीछे से कोई भाला दे मारता है और वो भाला उसके आर पार चला जाता है। ये एक सैनिक होता है, वो कहता है मैंने इसको मार दिया, पर उसको कोई असर नहीं होता। यहाँ पे उसे अपनी हीलिंग पावर का भी पता चल जाता है। डोरमा एम्ब्रोस को कहती है इन पे हमला कर दो। तभी साइक्रोक्स वहाँ आती है और वो उसके हमले को रोक देती है। वो कहती है इतनी जल्दी नहीं बेटा, तुम्हारा पेट काफ़ी अच्छा है पर ये तुम्हारी मदद नहीं कर पाएगा। वो कहती है माउंटेन इन पे हमला कर दो, और वो सभी लोग पीछे की ओर जा गिरते हैं। वो सभी लोग उनको मारने के लिए वहाँ पहुँच जाते हैं और उनको घेर लेते हैं। वो कहते हैं अभी हम शाही खाना खाएंगे, और तभी साइक्रोस उनको रोक देती है। वो कहती है इनको भी हमारी तरह इस डार्कनेस ने टच किया है, इन पर ज़्यादा असर नहीं हुआ पर हो जाएगा, और ये भी डार्कनेस इनके अंदर तक समा जाएगी और जल्दी ही ये भी हमें ज्वाइन कर लेंगे और हमारे जैसे बन जाएंगे, और फिर ये अपने ही लोगों को मारेंगे, या मैं कहूँ मरते हुए भी देखेंगे। वो उनको बेहोश करती है और वहाँ से निकल जाते हैं। जब वो जागते हैं तो उन्हें पता चलता है कि वो वहाँ से निकल चुके हैं। Namor कहता है ये वही डार्क पावर है जिसने उनको बदल दिया। डोमा कहती है हमें इसके बारे में क्या करना चाहिए। अटूमा कहता है कि खासा ने हमें पहले यही कहा था ना कि अगर उन्हें कुछ हो गया तो हम वापस जाएं और सभी को बता दें। डोमा कहती है पर मुझे लगता है हम इससे ज़्यादा कर सकते हैं, क्यों ना हम उस अनफॉरगेटन स्टोन को ले जाएं ताकि वो उनको पहले जैसा कर पाएं। टोमा कहता है तो फिर वेट करो मैं जाता हूँ, पर Namor उसको रोक देता है। वो कहता है तुमने देखा नहीं कि उस स्टोन ने उनके साथ क्या किया। टोमा कहता है मेरे से दूर हट जाओ, तुम मेरे प्रिंस नहीं हो, हमें वो स्टोन चाहिए। पर तभी वो लोग देखते हैं कि एम्ब्रोज उसमें चला जाता है। डोमा कहती है नहीं वापिस आओ। Namor कहता है हमने तब सब कुछ देखा, हमारे आसपास सब कुछ तबाह हो रहा था, उस स्टोन ने हमसे सब कुछ छीन लिया, हमारे गार्ड्स, ब्लैक टाइड, एम्ब्रोस। मुझे बहुत ही ज़्यादा अजीब फील हो रहा था, मुझे ऐसा लग रहा था कि मेरे अंदर कुछ घुस चुका है। Namor यहाँ पर डोमा को दिलासा देता है। तभी अटूमा कहता है बहुत हो गया, मैं यहाँ पर दुख नहीं मना सकता, मैं यहाँ पर रो नहीं सकता, मुझे लाइफ में और भी करना है। Namor कह रहा है अटूमा और उसके पीपल वो काफ़ी दूर दूर तक सफ़र करते थे और वो उन सभी चीज़ों का यूज़ करते थे जो भी उनको मिलती थी और उन्हें पता था इनका यूज़ कैसे करना है। अटूमा कुछ कबाड़ को देखकर उसमें से एक शिप जैसा बना लेता है। वो कहता है हमें यहाँ से जल्दी निकलना चाहिए, हम रास्ते में भी ज़्यादा नहीं रुकेंगे, हम रुकेंगे खाना खाने के लिए, हमें अपने लोगों तक जल्दी ही जल्दी पहुँचना चाहिए। वो कहता है वेल्स के पास ज़्यादा स्टेमिना होता है, वो हमें पहुँचा देगी। वो उनको बुलाता है पर Namor कहता है नहीं रहने दो। वो कहता है वहाँ के लोग मुझे अजीब कहते हैं क्योंकि मेरी बॉडी उनसे अलग है, मुझे अजीब कहा जाता था मेरी स्ट्रेंथ के लिए और बहुत सारी बातों के लिए, बट मैं किसी भी वेल से ज़्यादा फास्ट हूँ अटूमा, और मैं जल्दी थकने भी नहीं वाला, और मैं ही तुम लोगों को जल्दी घर लेके जा सकता हूँ। और वो उनको खींच कर ले जाना शुरू कर देता है। टूमा कहता है तो दिखाओ मुझे अपना दम। Namor कहता है मैं उनकी फीलिंग को सेंस कर पा रहा था, मुझे पता था उसको डाउट हो रहा है और इरिटेशन भी, ये सब उस पत्थर की वजह से हो रहा था। मैं डोरमा के इमोशंस को भी फील कर पा रहा था, वो बहुत ही ज़्यादा दुखी थी अपने पेट के लिए, पर मुझे ये भी पता लगा कि उसको मुझ पे भरोसा है और मैंने उसका भरोसा टूटने नहीं दिया। हमने बहुत दिनों तक ट्रैवल किया, हम रास्ते में चलते रहे। डोरमा थोड़े टाइम के लिए सोई पर मैं नहीं सोया, मैं बस स्विम करता रहा। तभी वो लोग उस विलेज से गुजरते हैं जिसको उन्होंने बचाया था। वो देखते हैं वहाँ पर कंकाल पड़े होते हैं। उन्हें पता लग जाता है कि यहाँ से ब्लैक टाइड निकल चुकी है। वो देखते हैं कुछ लोग छुपे हुए हैं और वो उनसे डर रहे हैं। तो डोरमा कहती है कि ये हमसे डरेंगे ही क्योंकि लास्ट टाइम हम ब्लैक टाइड के साथ थे। अटूमा कहता है हमें चलते रहना होगा, अभी हम इनकी स्टोरी को भी कैरी करेंगे। Namor कहता है मुझे याद है कि लास्ट टाइम वो हमें चीयर कर रहे थे जब हमने उनको रेडर से बचाया था। वो हमारे साथ अपना फूड शेयर करना चाहते थे, पर अब यहाँ पर देखकर मेरी रूह कांप जाती है। यहाँ हम Namor के पास प्रेजेंट टाइम में पहुंच चुके हैं। वो कहता है वो गुस्सा मुझे अभी भी फील होता है, मैं उस टाइम कितना लाचार था। उस बात को शायद 90 ईयर्स हो चुके हैं, मैं तब से वहाँ वापस नहीं गया। मैंने सुना है उन्होंने सब कुछ दोबारा से बना लिया, पर वो अभी भी हम लोगों से डरते हैं। जैसा कि अटूमा ने कहा था, हम उनको ब्लेम नहीं कर सकते जो भी उनके साथ हुआ। यहाँ पर ब्लड टाइड मिस्टिक को कहती है क्या तुम्हें कुछ मिला?
वो कहती है, नहीं, अभी तक मुझे कुछ भी महसूस नहीं हुआ ऐसा। मैंने काफ़ी दूर दूर तक देखा, पर मुझे नहीं महसूस हुआ। वो कहती है, मेरे किंग Namor, वो अभी भी इस साइड नहीं आए। एंड्रोमेडा कहती है, हमें कुछ और दूरी में जाकर ढूंढना होगा Namor, हम अपने और गार्ड्स का ग्रुप भेज सकते हैं उनको ढूँढने के लिए। Namor कहता है हाँ मुझे पता है, पर मुझे इसी बात का डर है कि वो उनको ढूंढ लेंगे। वो कहती है, इसमें तुम्हारी गलती नहीं है, king in black पूरी दुनिया को तबाह कर देता, तुम्हें ऐसा करना ही पड़ा। वो कहता है हाँ, उस किंग ऑफ ब्लैक की वजह से मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं था, पर ये तो पक्का है ना कि मैंने दो चीज़ें करी हैं। पहली तो ये कि मैंने डिसीजन लिया ऐसा करने के लिए, और दूसरी ये कि इसका नतीजा बाकियों को भुगतना पड़ेगा, जो कि पहले ही बहुत सारे लोग भुगत चुके हैं। यहाँ हम वापस बैक स्टोरी में पहुंच चुके हैं। यहाँ पर चास में लोग इकट्ठा हैं। उनका राजा अटुकार उनको कह रहा है, हमें हमारे एटलांटियन मेजिस ने बताया है कि हमें कुछ टाइम के लिए एक सुरक्षित जगह पर जाना होगा। क्या तुम लोग रेडी हो ट्रैवल करने के लिए? उन्होंने हमें कहा है कि हमें डीप चास में जाना चाहिए। वो लोग कहते हैं कि हम डरने वाले नहीं हैं, हम उन एटलांटियंस की तरह नहीं हैं, हम यही खड़े रहेंगे और जो भी आएगा उससे फाइट करेंगे। उनका बूढ़ा जादूगर भी कहता है कि हम लोगों को तुम्हारे बहादुरी पर कोई भी आशंका नहीं है, पर हमें थोड़े टाइम के लिए यहाँ से जाना होगा और इसी में सभी की भलाई है। जब खतरा टल जाएगा हम लोग वापस आ जाएंगे। और तभी वहाँ लोगों के बीच डार्कनेस शुरू हो जाती है। तभी वो लोग देखते हैं कि वहाँ पर ब्लैक टाइड की टीम पहुंच चुकी है। साइक्लॉप्स कहती है तो दादाजी आपने मुझे मिस किया, और वो लोग वहाँ पर हमला कर देते हैं। Namor कहता है हमें भी ये सब फील हुआ, मुझे कुछ अजीब सा फील हुआ, जैसे लोग चिल्ला रहे हों। हम उनसे बहुत ही ज़्यादा दूर थे, पर मुझे उनका डर महसूस हो रहा था। तभी अटुकार अपने साथियों को कहता है जल्दी से उसे बुलाओ, और वो एक बुगुल बजाते हैं और तभी उनका बड़ा सा सी मॉन्स्टर वहां आता है सबसे लड़ने के लिए। खालसा कहती है वाह सी ड्रैगन, अभी मजा आएगा। Namor कहता है पर जब हम वहां पहुंचे लगभग एक दिन बाद तो हमने कुछ अजीब सा देखा। वो लोग देखते हैं वहां पर तबाही मची होती है और लोगों की लाशें पड़ी होती हैं। तो अटुमा कहता है तो यही था हमारा ग्रैंड मिशन, लोगों को एक साथ मिलाना। वो लोग देखते हैं कि ब्लैक टाइड ने सभी को खत्म कर दिया और उनके बड़े से सी ड्रैगन को भी। Namor कहता है हम सबका भयानक सपना सच हो चुका था। अटुमा कहता है मेरे पिताजी, उनकी वाइफ, मेरे लोग, हमारा ग्रेट सी ड्रैगन, सब कुछ खत्म। वो चिल्ला उठता है। वो कहता है ये एटलांटिस, इन्होंने हमें उस मिशन पर भेजा उस पत्थर को लाने के लिए, और ये सब एटलांटिस की गलती है। और उसके हाथ में खोपड़ी होती है उस बड़े से सी ड्रैगन की। तो गाइस अभी हमें देखना होगा कि अटुमा एटलांटिस के साथ होता है या उनके अगेंस्ट, और ये हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। हम भी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।